नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आधुनिक भारत के इतिहास की 1000 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज की यह जो हमारी वीडियो है यह तीसरी वीडियो है तथा आज के इस तीसरे वीडियो में आज हम गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट प्रश्न बन सकते हैं उन सभी इम्पोर्टेंट प्रश्नों को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। दोस्तों, आधुनिक भारत का इतिहास का हमारा जो सब्जेक्ट है इसमें एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक होता है गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय का। लगभग इस टॉपिक से जो है दो से तीन प्रश्न प्रति वर्ष एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में उन सभी इम्पॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया गया है जो कि गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय से बन सकते हैं। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। इसके साथ ही आपको पता होगा कि हम 1000 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज चला रहे हैं आधुनिक भारत के इतिहास की, तथा इस सीरीज का यह हमारा तीसरा वीडियो है। बाकी के दो वीडियो हमने अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने हमारे दोनों वीडियो नहीं देखे हैं तो उन दो वीडियो को आप देख लीजिएगा, वो दो वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी फायदेमंद होने वाले हैं। तो चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय से बन सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आपके पास दो कथन दिए गए हैं, इन दोनों कथनों को पढ़ के आपको सही आंसर का चयन करना है। तो आइए पहले कथन पढ़ लेते हैं। पहला कथन हमारा क्या कह रहा है, रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। प्रश्न में क्या कहा जा रहा है, रॉबर्ट क्लाइव जो थे ये बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। दूसरा कथन हमारा क्या कह रहा है, विलियम बेंटिक भारत के प्रथम गवर्नर थे। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है आपको बताना है। तो यहाँ पे आपको दो कथन दिए गए हैं, इन दोनों कथनों में से देख के आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कथन ए की। तो कथन ए हमारा क्या कह रहा है, रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे, जो कि बिल्कुल गलत कथन है, क्योंकि बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग। आप ऐसे याद देखिएगा, अगर बं-, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल की बात हो तो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग। परंतु अगर बंगाल के सिर्फ गवर्नर की बात हो, अगर बंगाल के, अगर बंगाल के सिर्फ गवर्नर की बात हो तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव। तो आपको ये डिफरेंस याद रखना है। तीन प्रश्न आपको हमेशा एग्जाम में कंफ्यूज करते हैं। कौन-कौन से तीन प्रश्न हैं?
बंगाल का प्रथम गवर्नर, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल और एक प्रश्न पूछा जाता है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल। तो ये तीन प्रश्न एग्जाम में लगातार विद्यार्थियों को कंफ्यूज करते रहते हैं, तो आपको मैं तीनों बताऊंगा वन बाय वन करके, आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए इन तीन प्रश्नों में। तो पहला कौन सा है? बंगाल का पहला गवर्नर। यहाँ पे सिर्फ गवर्नर की बात हो रही है, क्या मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे? बंगाल का, बंगाल का पहला गवर्नर, यानी यहाँ पे सिर्फ गवर्नर की बात हो रही है। तो अगर बंगाल के पहले गवर्नर की बात हो तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव। क्या हो जाएगा? अगर बंगाल के पहले गवर्नर की बात हो सिर्फ, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रॉबर्ट क्लाइव। वहीं अगर आपसे एग्जाम में पूछे बंगाल का पहला गवर्नर जनरल, अगर आपसे एग्जाम में पूछे कि बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था, तो आपका आंसर हो जाएगा राइट वॉरेन हेस्टिंग। तो आप इसे याद रखिएगा, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग, परंतु बंगाल का प्रथम गवर्नर की बात हो तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव। तो ये दो डिफरेंस हैं, इन्हें आप जरूर याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। तो इस तरह से हमारा जो पहला कथन है वह बिल्कुल गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग। तो आप इसे याद रखिएगा। रॉबर्ट क्लाइव क्या था? तो रॉबर्ट क्लाइव था आपका बंगाल का पहला गवर्नर, न कि गवर्नर जनरल था। दूसरा कथन हमारा क्या कह रहा है? विलियम बेंटिक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे, जो कि कथन बिल्कुल सही है। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल की बात हो, आप याद रखिएगा, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल की बात हो तो आपका राइट आंसर हो जाएगा विलियम बेंटिक। तो आप इसे याद रखिएगा। तो इस तरह से हमारा कौन सा कथन सही हो जाएगा? कथन दो, यानी केवल दो। दूसरा कथन जो हमारा है वह सही है। दूसरा कथन हमारा क्या कह रहा है कि जो विलियम बेंटिक था वह भारत का पहला गवर्नर जनरल था। I hope आपको यह जो क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। बंगाल का पहला गवर्नर कौन था, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था और भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था। तो इन तीनों को आप जरूर याद रखिएगा, यहाँ से लगातार एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या रहा है, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? सॉरी, यहाँ पे भारत के नहीं होगा, यहाँ पे भारत के नहीं बंगाल की बात हो रही है। तो बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल की अगर बात हो तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वॉरेन हेस्टिंग। यहाँ पे बंगाल होगा, आप यहाँ पे आप याद, याद रखिएगा, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल, आप याद रखिएगा बंगाल का जो पहला गवर्नर जनरल था कौन था? तो वॉरेन हेस्टिंग। तो आप इसे याद रखिएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. इसके साथ मैं आपको वॉरेन हेस्टिंग से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताने जा रहा हूं जो आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो आप पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठिएगा, क्योंकि आज का जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपको प्रश्न के, प्रश्न को सॉल्व करने के अलावा मैं कुछ इंपॉर्टेंट जो फैक्ट बन सकते हैं गवर्नर जनरल से रिलेटेड उनको भी बताऊंगा, जो कि आपके एग्जाम में लगातार पूछे जाते हैं। तो आइए वॉरेन हेस्टिंग जो था उससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को कवर कर लेते हैं। सबसे पहले वॉरेन हेस्टिंग का कार्यकाल आपसे पूछा जा सकता है। तो वॉरेन हेस्टिंग का कार्यकाल क्या था? सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ पचासी के मध्य जो था वॉरेन हेस्टिंग का कार्यकाल था। वॉरेन हेस्टिंग क्या था? तो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था। ये दो फैक्ट हो गए। इसके बाद यह जो वॉरेन हेस्टिंग था इसने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना की थी। किसकी? तो आप याद देखिएगा, वॉरेन हेस्टिंग जो था इसने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, किसकी? तो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना की थी। इसके अलावा मुगल सम्राट को मिलने वाली 26 लाख की जो वार्षिक पेंशन थी उसको भी इसने बंद करवा दिया था। जो वॉरेन हेस्टिंग था इसने मुगल सम्राट जो थे उस समय मुगल सम्राट शाह आलम जो थे उस उनको जो 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन मिलती थी उसको भी बंद करवा दिया था वॉरेन हेस्टिंग ने। इसके साथ यह जो एकमात्र गवर्नर जनरल था जिस पर इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में महाभियोग चलाया गया था, जिसे भी आप याद देखिएगा, जो वॉरेन हेस्टिंग था यह एकमात्र गवर्नर जनरल था जिस पर इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में महाभियोग चलाया गया था, तो आप इसे याद देखिएगा। तथा सुरक्षा प्रकोष्ठ यानी कि रिंग फेंस की जो नीति थी वह भी वॉरेन हेस्टिंग से संबंधित थी। इसके साथ दो इंपॉर्टेंट युद्ध हैं जिनसे वॉरेन हेस्टिंग का संबंध था। कौन-कौन से? प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। आप इसे याद देखिएगा, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, ये दो इंपॉर्टेंट युद्ध थे जिनसे संबंधित था वॉरेन हेस्टिंग। तो इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट जितने मैंने आपको बताए वॉरेन हेस्टिंग से रिलेटेड, इन्हें आप याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? ये भी सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जब कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई तो उस समय बंगाल का जो गवर्नर जनरल था वह कौन था? तो कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की जो स्थापना है सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए कब की गई थी। तो 15 जनवरी सन अट्ठा सन सत्रह सौ चौरासी, कब? तो 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की जो है स्थापना की गई थी। तथा जब एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कलकत्ता में की गई तो उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग। तो आप इसे याद देखिएगा, लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल था जब सत्रह सौ चौरासी में कलकत्ता में जो है एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, सुरक्षा प्रकोष्ठ यानी घेरे की नीति, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं रिंग फेंस। क्या बोलते हैं? सुरक्षा प्रकोष्ठ को इंग्लिश में बोला जाता है रिंग फेंस तथा इसका अन्य नाम है घेरे की नीति। तो यह जो सुरक्षा प्रकोष्ठ या रिंग फेंस या घेरे की नीति थी, यह किससे संबंधित थी? तो जैसा कि मैंने आपको बताया, रिंग फेंस या सुरक्षा प्रकोष्ठ या जो घेरे की नीति है, इसका संबंध है वॉरेन हेस्टिंग से। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली यानी कि डुअल गवर्नमेंट को समाप्त किया था? तो बंगाल से डुअल गवर्नमेंट को समाप्त करने का जो श्रेय है वह भी जाता है वॉरेन हेस्टिंग को। तो आप इसे याद रखिएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वॉरेन हेस्टिंग। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या रहा है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया? तो जैसा कि मैंने आपको बताया, एकमात्र गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग, जिस पर इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में महाभियोग चलाया गया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वॉरेन हेस्टिंग। इस, इस पे इंग्लैंड के इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में कहा, तो इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में जो है इस पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था। इसका नाम था वॉरेन हेस्टिंग तथा यह एकमात्र गवर्नर जनरल था जिस पर इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में महाभियोग चलाया गया था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की? तो भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना करने का जो श्रेय है यह दिया जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को। किसको? तो भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना करने का जो श्रेय है यह लॉर्ड कॉर्नवालिस को दिया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. अब हम बात करेंगे लॉर्ड कॉर्नवालिस से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में जो आपके लिए अति महत्वपूर्ण हो जाते हैं। सबसे पहले लॉर्ड कॉर्नवालिस का कार्यकाल आपको पता होना चाहिए। तो यह जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था इसका टाइम पीरियड था 1786, आप याद रखिएगा 1786 से सत्रह सौ तिरानवे, उसके बाद दोबारा यह बन के आया था 1805 में। तो दो बार यह गवर्नर जनरल बन के आया था। पहली बार बना था इसका कार्यकाल था सत्रह सौ छियासी से तिरानवे के मध्य, और उसके बाद 1805 में यह पुनः गवर्नर जनरल बन के आया था। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा न्यायिक और कर संबंधी शक्तियों का पृथक्करण इसके द्वारा किया गया था। इसके साथ यह जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था, इसके द्वारा लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा भारत में चार भ्रमणशील, आप याद देखिएगा, इसके द्वारा भारत में चार भ्रमणशील अदालतों की स्थापना भी की गई थी। कितनी? तो चार भ्रमणशील अदालतों की भी स्थापना की थी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, जिसमें से तीन जो थी बंगाल में थी और एक बिहार में थी। तो आप ऐसे याद रखिएगा, लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा चार भ्रमणशील अदालतों की स्थापना की स्थापना की गई थी, जिनमें से तीन अदालतें बंगाल की थी और एक बिहार में थी। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके बाद यह जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था, इसने सत्रह सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस कोड का निर्माण भी किया था। तो इसे भी आप याद रखिएगा। यह जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था, इसने सत्रह सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस, आप याद रखिएगा कॉर्नवालिस, कॉर्नवालिस कोड की स्थापना भी इसने की थी। इसके साथ यह जो था सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त की व्यवस्था भी शुरू किया था। आप इसे याद रखिएगा, सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त की जो व्यवस्था है लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा ही शुरू की गई थी। इसके साथ यह जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था, भारत में सिविल सेवा का जनक भी माना जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था यह भारत में सिविल सेवा का जनक, आप याद रखिएगा, भारत में सिविल सेवा का जनक भी लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। तथा एक लास्ट अति महत्वपूर्ण प्रश्न, लॉर्ड कॉर्नवालिस की जो कब्र है उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में है। कहाँ? तो कॉर्नवालिस की जो कब्र है वह उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में है। तो I hope आपको ये फैक्ट अच्छा लगा होगा जो मैंने बताया लॉर्ड कॉर्नवालिस से रिलेटेड। तो दोस्तों ये जो फैक्ट मैं आपको बताते चल रहा हूँ उनको आप नोट डाउन करते चलिएगा, क्योंकि ये आपके एग्जाम के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, भारतीय लोक सेवा का प्रवर्तन किया गया था किसके द्वारा? तो भारतीय लोक सेवा का जो प्रवर्तन है यह किया गया था कॉर्नवालिस के शासनकाल में। जैसा कि मैंने आपको बताया, भारत में सिविल सेवा का जनक, भारत में जो है सिविल सेवा का जनक जो है यह माना जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है? तो इसके बारे में मैंने आपको बताया कि जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था इसकी कब्र है उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में। तो आप इसे याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र बनाई गई है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा कह रहा है, 1802 में बसिन की संधि पर हस्ताक्षर किसके मध्य हुए थे? ये भी सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो 1802 में जब बसिन की संधि की गई थी तो यह जो बसिन की संधि थी यह किसके मध्य हुई थी? तो अंग्रेजों और बाजीराव द्वितीय के मध्य, यानी ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही हो जाएगा, अंग्रेज और बाजीराव द्वितीय के मध्य जो है बसिन की संधि की गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तथा इस सहायक संधि के तहत बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेजों की संरक्षा संरक्षकता स्वीकार कर ली थी। इसे भी आप याद रखिएगा, इसी संधि के तहत जो बाजीराव द्वितीय था वह अंग्रेजों की संरक्षण में आ गया था। तो ये भी लगातार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि वह पहला मराठा सरदार कौन था जिसने अंग्रेजों की सहायक संधि को स्वीकार किया था। ये भी लगातार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? बाजीराव द्वितीय। यह पहला मराठा सरदार था जिसने अंग्रेजों की सहायक संधि को स्वीकार किया था। तो ये भी लगातार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा शासक। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा शासक था पेशवा बाजीराव द्वितीय, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। पेशवा बाजीराव द्वितीय जो था यह जो है लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा शासक बन गया था। तो इसे आप याद रखिएगा। इसके साथ जो लॉर्ड वेलेजली था इसका कार्यकाल आपसे पूछा जा सकता है। तो लॉर्ड वेलेजली जो था इसका कार्यकाल था, इसका टाइम पीरियड था भारत में अठारह सॉरी सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच। कब से कब? तो सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच इसका कार्यकाल था लॉर्ड वेलेजली का। तथा भारत में सहायक संधि का जो सिस्टम है उसका जनक लॉर्ड वेलेजली को ही माना जाता है। तो ये भी कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। भारत में सहायक संधि का जनक, तो भारत में सहायक संधि का जो जनक है यह माना जाता है किसको? तो लॉर्ड वेलेजली को। तथा इस सहायक संधि के तहत जो राज्य जो राज्य इस सहायक संधि को स्वीकार किए थे वो भी आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उन्हें भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, उनका क्रम वाइज नाम आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो मैं आपको क्रम वाइज उनके नाम बताते जा रहा हूँ जो राज्य सहायक संधि को स्वीकार किए थे। तो इनको क्रम वाइज आप लिखिएगा क्योंकि एग्जाम में इनको क्रम में बिठाने के लिए प्रश्न लगातार पूछा जाता है। तो सबसे पहला राज्य जो था लॉर्ड वेलेजली के सहायक संधि को स्वीकार किया था वह था हैदराबाद सत्रह सौ अंठानवे में। कौन? तो हैदरा हैदराबाद पहला राज्य था जिसने सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार किया था। उसके बाद मैसूर, उसके बाद मैसूर ने सहायक संधि को स्वीकार किया था कब? तो सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में।
उसके बाद तंजौर था। उसके बाद कौन था? तो तंजौर। तो तंजौर ने इसकी सहायक संधि को स्वीकार किया था सत्रह सौ निन्यानवे में। उसके बाद अवध, अवध राज्य जो था इसने भी सहायक संधि को स्वीकार किया था कब? तो 1801 ईस्वी में। तो आप क्रम वाइज नोट डाउन कीजिएगा क्योंकि क्रम वाइज एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। उसके बाद पांचवा राज्य कौन था? तो पांचवा राज्य था पेशवा। दिसंबर 1802 ईस्वी में जो पेशवा थे उन्होंने सहायक संधि को स्वीकार किया था। उसके बाद थे बरार एवं भोसले। आप नोट डाउन कर लीजिए। मैंने पांचवा क्या बताया होगा? पे, पेशवा। जो पेशवा जो थे इन्होंने दिसंबर 1801 में सहायक संधि को स्वीकार किया था। उसके बाद बरार एवं भोसले, बरार एवं भोसले इन्होंने सहायक संधि को स्वीकार किया था कब? तो 1803 ईस्वी में। और इसके बाद सिंधिया थे। कौन थे? तो सिंधिया जो थे इन्होंने भी लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार किया था 1804 ईस्वी में। तो इतने राज्य आप याद रखिएगा, ये राज्य जितने मैंने आपको बताई इन, इन राज्यों ने जो है सहायक संधि को स्वीकार किया था, तो इसे आप याद रखिएगा। इसके साथ जो लॉर्ड वेलेजली था उससे उसके शासनकाल में एक प्रसिद्ध युद्ध भी लड़ा गया था, चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध। तो यह भी लॉर्ड वेलेजली के शासनकाल से ही संबंधित है, इसे भी आप याद रखिएगा। जो लॉर्ड वेलेजली था इसके समय चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध भी लड़ा गया था तथा इसी युद्ध में जो है टीपू सुल्तान की मृत्यु भी हो गई थी, तो इसे आप याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा कह रहा है, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला प्रथम देसी शासक कौन था? तो सहायक संधि को स्वीकार करने वाला प्रथम देसी शासक कौन थे? तो हैदराबाद के, हैदराबाद के निजाम। कौन हो जाएगा इसका आंसर? तो हैदराबाद के निजाम जो थे ये प्रथम देसी शासक थे जिन्होंने सहायक संधि को स्वीकार किया था। मैंने आपको बताया था जो हैदराबाद था इसने कब सहायक संधि को स्वीकार किया था? तो सत्रह सौ अंठानवे में, यानी सत्रह सौ अंठानवे में यह पहला राज्य बना था हैदराबाद जिसने वेलेजली यानी कि लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार किया था। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा कह रहा है, निम्न में से सहायक संधि को किसने स्वीकार नहीं किया? तो इसमें से वह कौन है जिसने सहायक संधि को स्वीकार नहीं किया था? यह भी लगातार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो इसमें से कौन है जो सहायक संधि को स्वीकार नहीं किया था? तो इंदौर के होलकर राज। आप इसे याद देखिएगा, इंदौर के जो होलकर थे इन्होंने सहायक संधि को स्वीकार नहीं किया था। इसके अलावा मैसूर के शासक, जोधपुर के राजपूत और हैदराबाद के निजाम, इन तीनों ने सहायक संधि को स्वीकार कर लिया था, परंतु इंदौर के होलकर ने जो है सहायक संधि को स्वीकार नहीं किया था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या रहा है, आंग्ल नेपाल युद्ध जिसके शासनकाल में हुआ था वह कौन था? यानी आंग्ल नेपाल युद्ध जो लड़ा गया था वह किसके शासनकाल में लड़ा गया था?
तो जो आंग्ल नेपाल युद्ध था यह लड़ा गया था लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में। किसके? तो लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में जो है आंग्ल नेपाल युद्ध लड़ा गया था। यानी ऑप्शन इसका जो बी है हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। आंग्ल नेपाल युद्ध यह हुआ था 1816 ईस्वी में। आप इसे याद रखिएगा, जो आंग्ल नेपाल युद्ध था यह 1816 ईस्वी में हुआ था तथा इस युद्ध का जो अंत है वह संगोली की संधि के साथ हुआ था। कौन सी संधि? तो संगोली की संधि के बाद जो है आंग्ल नेपाल युद्ध की समाप्ति हुई थी 1816 ईस्वी में तथा उस समय जो गवर्नर जनरल था भारत का वह था लॉर्ड हेस्टिंग। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा जो लॉर्ड हेस्टिंग था यह मराठा शक्ति को अंतिम रूप से समाप्त करने वाला गवर्नर जनरल था। इसे भी आप याद रखिएगा, मराठा शक्ति को अंतिम रूप से समाप्त करने वाला गवर्नर जनरल था लॉर्ड हेस्टिंग तथा पिंडारियों का दमन भी लॉर्ड हेस्टिंग ने ही किया था। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखिएगा। तथा इसका टाइम पीरियड क्या था? तो 1823 से सॉरी 1813 से 1823 के मध्य इसका टाइम पीरियड था, कार्यकाल था इसका। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा ए युग्म सही, मतलब निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। इस प्रकार के प्रश्न लगातार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इस प्रकार के प्रश्न आपको सॉल्व करने आने चाहिए। तो सबसे पहले आइए युग्म देख लेते हैं क्या क्या कह रहा है। बक्सर का युद्ध, उस समय कौन था? हेक्टर मुनरो। लॉर्ड हेस्टिंग आंग्ल नेपाल युद्ध। तीसरा क्या है? लॉर्ड वेलेजली। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। और डी हमारा क्या कह रहा है? लॉर्ड कॉर्नवालिस, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध। तो आइए देख लेते हैं इसमें से कौन गलत है कौन सही है। तो बक्सर का युद्ध, तो बक्सर का युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था तथा जब बक्सर का युद्ध लड़ा गया था तो उस समय अंग्रेजी सेनापति कौन था? तो हेक्टर मुनरो था। तो पहला कथन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, बक्सर के युद्ध के समय अंग्रेजी सेनापति था हेक्टर मुनरो। तो पहला जो कथन है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। दूसरा क्या है? लॉर्ड हेस्टिंग। तो मैंने आपको बताया आंग्ल नेपाल युद्ध के समय गवर्नर जनरल था लॉर्ड हेस्टिंग, तो दूसरा कथन भी सही हो जाएगा। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध जब लड़ा गया था इसी समय सत्रह सौ निन्यानवे में ही जो है टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी तथा उस समय गवर्नर जनरल था लॉर्ड वेलेजली। तो ये भी कथन बिल्कुल सही है। तो लास्ट का जो कथन हमारा हो जाएगा गलत हो जाएगा। तो जो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था इस समय जो है लॉर्ड हेस्टिंग का शासन काल था। इसे आप याद रखिएगा, जब तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध लड़ा गया था तो उस समय लॉर्ड हेस्टिंग का कार्यकाल था, न कि लॉर्ड कॉर्नवालिस का। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था?
तो कुशासन का आरोप लगा के किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य का प्रशासन अपने हाथ में ले लिया था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो आप इसे याद रखिएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था उसने कुशासन का आरोप लगा के जो है मैसूर राज्य का प्रशासन अपने हाथ में ले लिया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन संबंधित है? तो ठगों का जो दमन है किसने किया था? तो ठगों का दमन किया था कैप्टन स्लीमैन ने, यानी ऑप्शन जो इसका बी है हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। जो कैप्टन स्लीमैन था उसने ठगों का दमन किया था, तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, सती प्रथा पर किसने पाबंदी लगाई? तो सती प्रथा पर किसने पाबंदी लगाई थी? तो अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा पर रोक लगाई गई थी लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने जो है अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा पर रोक लगा दी थी, तो आप इसे याद रखिएगा। इसके साथ यह जो लॉर्ड विलियम बेंटिक था इसका टाइम पीरियड था शासन का भारत में अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस। कब था? तो अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस के मध्य यह भारत का गवर्नर जनरल था तथा इसने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा पे रोक लगाई थी, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो लगातार एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत का पहला गवर्नर जनरल, यहाँ पे भारत की बात हो रही है, तो भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो आप इसे याद रखिएगा, जो 1833 का चार्टर एक्ट था, आप इसे याद रखिएगा, 1833 का जो चार्टर एक्ट था, इस 1833 के चार्टर एक्ट के तहत भारत का पहला गवर्नर जनरल बनाया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिक को। ये सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसके साथ शिशु बालिका की हत्या पर भी जो लॉर्ड विलियम बेंटिक था उसने प्रतिबंध लगाया था, तो इसे भी आप याद रखिएगा, शिशु बालिका की हत्या पर भी लॉर्ड विलियम बेंटिक ने प्रतिबंध लगाया था। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा किस वर्ष समाप्त की गई? तो जैसा कि मैंने आपको बताया सती प्रथा पर रोक लगाई थी इसने अठारह सौ उनतीस ईस्वी में, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी अठारह सौ उनतीस में। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, इनमें से किस वर्ष बंगाल के दासों के निर्यात को रोक दिया गया था? तो बंगाल के दासों के निर्यात को किस वर्ष रोका गया था? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बंगाल से दासों के निर्यात को रोका गया था अठारह सौ तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सॉरी, सत्रह सौ सेवनटीन एटी नाइन में, यानी 1789 में जो है बंगाल से दासों के निर्यात को रोक दिया गया था। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा कह रहा है, अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय कब हुई थी? मतलब अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय संपन्न हुआ किसके समय में? तो जब अंग्रेजों के द्वारा सिंध पर विजय प्राप्त की गई थी तो उस समय गवर्नर जनरल था लॉर्ड एलेनबरो, यानी ऑप्शन इसका ए है, बिल्कुल सही है। जब सिंध पर विजय प्राप्त की गई थी तो उस समय जो है भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड एलेनबरो। तो इसे भी आप याद रखिएगा, यह जो लॉर्ड एलेनबरो था इसका टाइम पीरियड था 1842 से लेके 1844 के मध्य, तथा इसी के शासनकाल में जो ब्रिटिश साम्राज्य था वह सिंध को जीत लिया, मतलब ब्रिटिश साम्राज्य ने अपने में सिंध को मिला लिया था। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा दास प्रथा का उन्मूलन, अब इसे याद देखिएगा, दास प्रथा का उन्मूलन भी अठारह में लॉर्ड एलेनबरो ने ही किया था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा कह रहा है, लॉर्ड डलहौजी द्वारा अवध का अंग्रेजी राज्य में विलय निम्न में से किस रीति से हुआ? तो जो लॉर्ड डलहौजी था उसने किस रीति का पालन करके अवध का अंग्रेजी राज्य में विलय विलय किया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुशासन का आरोप लगाकर, यानी ऑप्शन जो इसका डी है बिल्कुल सही है। कुप्रशासन के कारण जो है लॉर्ड डलहौजी के द्वारा अवध का अंग्रेजी राज्य में विलय कर लिया गया था। तो आप इसे याद रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके साथ यह जो लॉर्ड डलहौजी था, लॉर्ड डलहौजी का टाइम पीरियड आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो लॉर्ड डलहौजी जो था इसका टाइम पीरियड था कब से कब? तो 1848 से छप्पन के मध्य। ये भी लगातार एग्जाम में पूछा जाता है। तो 1848 से छप्पन के मध्य जो है लॉर्ड डलहौजी भारत का गवर्नर जनरल था। तथा व्यपगत का सिद्धांत यानी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स इसके तहत इस, इसी के द्वारा जो है किया गया था। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का जो प्रारंभ है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का जो उदय है, यह इसी के द्वारा किया गया था। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी व्यपगत का सिद्धांत आप याद रखिएगा, व्यपगत का सिद्धांत, इसको इंग्लिश में कहते हैं हम डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। इसका जनक भी कौन था भारत में? तो लॉर्ड डलहौजी था। तथा इसी व्यपगत का सिद्धांत का प्रयोग करके ही जो लॉर्ड डलहौजी था उसने ब्रिटिश साम्राज्य में कई राज्यों को मिला लिया था। तो इसके तहत व्यपगत के सिद्धांत के तहत कौन-कौन से राज्य थे जो ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाए गए थे लॉर्ड डलहौजी के द्वारा? तो पहला राज्य था सतारा, 1848 में इसको ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था। उसके बाद जैतपुर एवं संबलपुर को मिलाया गया था। उसके बाद बघाट को, उसके बाद उदयपुर को, उसके बाद झांसी को और नागपुर को। इन सभी राज्यों को व्यपगत का सिद्धांत का आरोप करके अपने राज्य में मिला लिया गया था ब्रिटिश के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके साथ एक आप याद रखिएगा, अठारह सौ चौवन में लाया गया था चार्ल्स वुड डिस्पैच, ये आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ चौवन में लाया गया था चार्ल्स वुड डिस्पैच, इसको बोला जाता है भारत में शिक्षा का मैग्ना कार्टा। इस चार्ल्स वुड डिस्पैच को भारत में बोला जाता है शिक्षा का मैग्ना कार्टा। तो यह जब भारत में लाया गया था अठारह सौ चौवन में, तो उस समय गवर्नर जनरल था लॉर्ड डलहौजी। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लगातार एग्जाम में यह पूछा गया है कि जब चार्ल्स वुड डिस्पैच यानी कि भारत का जो शिक्षा का मैग्ना कार्टा था जब लाया गया था अठारह सौ चौवन ईस्वी में, तो उस समय जो है भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड डलहौजी। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा लॉर्ड डलहौजी के समय में ही पहली ट्रेन पहली ट्रेन चलाई गई थी भारत में अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। आप ऐसे याद रखिएगा, अठारह सौ तिरपन में जो पहली रेल चलाई गई थी भारत में वह भी लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में चलाई गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा कलकत्ता से आगरा के बीच, आप इसे याद रखिएगा, कलकत्ता से आगरा के बीच जो तार सेवा थी, आप इसे याद रखिएगा, कलकत्ता से आगरा के बीच जो पहली तार सेवा थी इसको भी लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में शुरू किया गया था अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। इसके साथ जो है सार्वजनिक निर्माण विभाग तथा लोक सेवा विभाग की स्थापना भी जो है लॉर्ड डलहौजी ने की थी। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके साथ भारतीय नागरिक सेवा में नियुक्ति हेतु पहली बार प्रतियोगिता मतलब प्रतियोगिता परीक्षा की जो शुरुआत है अठारह सौ पचपन में, वह भी लॉर्ड जो है डलहौजी के समय ही की गई थी। यानी जो इंडियन सिविल सेवा की जो परीक्षा थी उसकी शुरुआत भी जो है अठारह सौ पचपन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में ही की गई थी। तो इसे भी आप याद रखिएगा। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट एक और आप याद रखिएगा कि जो लॉर्ड डलहौजी था उसके समय में ही अठारह सौ चौवन ईस्वी में पोस्ट ऑफिस एक्ट, अठारह सौ चौवन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी के समय में ही पोस्ट ऑफिस एक्ट लाया गया था। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, अधोलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित है? तो इसमें से कौन सा सुमेलित है आपको बताना है। सतारा का विलय अठारह सौ उनचास में, पंजाब का विलय अठारह सौ चौवन में, अवध का विलयन अठारह सौ छप्पन में या झांसी का विलयन अठारह सौ पचपन में। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो इसमें से सही कौन सा हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, यानी अवध का जो विलय है यह अठारह सौ छप्पन में किया गया था अंग्रेजी साम्राज्य में। तो इसे भी आप याद रखिएगा, अवध का विलय जो है अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अंग्रेजी साम्राज्य में किया गया था, तो आप इसे याद रखिएगा। वहीं झांसी का जो विलय है यह अठारह सौ कब किया गया था? अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। झांसी का विलय अंग्रेजी साम्राज्य साम्राज्य में अठारह सौ तिरपन ईस्वी में किया गया था। उसके बाद जो सतारा था इसका विलय किया गया था अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में अंग्रेजी साम्राज्य में, तो इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन अवध का ब्रिटिश रेसी-, रेजिडेंट था जब अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय किया गया? तो जब अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय किया गया तो उस समय ब्रिटिश रेजिमेंट कौन था? तो उस समय ब्रिटिश रेजिमेंट था जेम्स आउट्रम। क्या हो जाएगा? तो उस समय ब्रिटिश रेजिमेंट था जेम्स आउट्रम जब अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अंग्रेजी साम्राज्य में अवध का विलय किया गया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यानी जेम्स आउट्रम। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, भारत में प्रथम रेल लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी? तो जैसा कि मैंने आपको बताया, भारत में जो पहली रेल थी वो चलाई गई थी <clears throat> 16 अप्रैल, अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, तथा उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड डलहौजी, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की? तो भारत में किस कंपनी के द्वारा रेल यात्रा पहली बार प्रारंभ की गई थी? तो जब भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की गई थी तो कंपनी थी उस समय ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे, यानी ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे के द्वारा जो है भारत में पहली रेल यात्रा प्रारंभ की गई थी, तो ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट को 1845 से 1855 के दौरान स्वरूप देने वाला कौन गवर्नर जनरल था? तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट था, सार्वजनिक निर्माण विभाग था, उसकी स्थापना की गई थी लॉर्ड डलहौजी के समय, यानी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड डलहौजी, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा कह रहा है, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में क्रियान्वित किया गया था? तो जो विधवा पुनर्विवाह अधिनियम है यह किसके शासनकाल में क्रियान्वित किया गया था? तो लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में, यानी ऑप्शन जो इसका बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में जो है विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है लाया गया था, तो आप इसे याद रखिएगा। इसके साथ यह जो लॉर्ड कॉर्नवालिस है आपके एग्जाम के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यह भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था तथा भारत का प्रथम वायसराय था, तो इसे आप याद रखिएगा। जो लॉर्ड कैनिंग था यह भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था तथा प्रथम वायसराय था। क्यों? क्योंकि जब यह गवर्नर जनरल था तो उस समय जब अठारह सौ अट्ठावन की क्रांति हुई थी तो उससे पहले जो है गवर्नर जनरल का जो पद था उसको समाप्त कर दिया गया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जो है गवर्नर जनरल का पद भारत में समाप्त कर दिया गया था। गवर्नर जनरल की जगह जो नया पद बनाया गया था ब्रिटिश क्राउन के द्वारा, आप ये याद रखिएगा, ब्रिटिश क्राउन के द्वारा जो है पद बनाया गया तो उस पद को नाम दिया गया था प्रथम वाइस मतलब वायसराय का। तो इस तरह से भारत का अंतिम गवर्नर जनरल बना था लॉर्ड कैनिंग तथा प्रथम वायसराय भी लॉर्ड कैनिंग ही बना था। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में ही अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था। तो ये लगातार एग्जाम पूछा जाता है कि जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो उस समय जो है लॉर्ड मतलब कौन गवर्नर जनरल था, तो उस समय गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा अठारह सौ छप्पन में जब विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लाया गया था तो उस समय भी गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर किसने सुनाया था? तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जैसे ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति समाप्त होती है, उस क्रांति के बाद जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का जो रूल था उसको समाप्त कर दिया जाता है ब्रिटिश क्राउन के द्वारा, तथा भारत में जो है शासन है वो अब ईस्ट इंडिया कंपनी के मतलब जब इस अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह समाप्त हुआ था तो उस समय जो ब्रिटिश ताज था, जो ब्रिटिश क्राउन था, उसने ईस्ट इंडिया कंपनी को मना कर दिया कि वह अब जो है भारत का प्रशासन नहीं देखेगी। अब भारत का प्रशासन कौन देखेगा? तो सीधे ब्रिटिश क्राउन जो होगा, ब्रिटिश ताज जो होगा, वह भारत का प्रशासन देखेगा। तथा इसी ब्रिटिश क्राउन ने ही, ब्रिटिश ताज ने ही जो जो है गवर्नर जनरल का पद समाप्त कर दिया था तथा गवर्नर जनरल की जगह उसने वायसराय का पद भी लाया था। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा अठारह सौ अट्ठावन मतलब अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति समाप्त हुई तो एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को जो ब्रिटिश क्राउन थी, ब्रिटिश महारानी थी, विक्टोरिया थी, उनकी घोषणा पत्र को पढ़कर सुनाया था लॉर्ड कैनिंग ने। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड कैनिंग, यानी ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था लॉर्ड कैनिंग ने। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इस घोषणा पत्र में यह कहा गया कि जो ब्रिटिश क्राउन है, ब्रिटिश क्राउन है, जो ब्रिटिश ताज है, वह अब सीधे भारत का शासन संभालेगी। तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसी घोषणा पत्र में यह बताया गया कि जो ब्रिटिश क्राउन है वह अब सीधे जो है भारत का शासन संभालेगी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा कह रहा है, निम्न में से कौन एक भारत का प्रथम वायसराय था?
तो भारत का प्रथम वायसराय और भारत का अंतिम गवर्नर जनरल ये दोनों था कौन? तो लॉर्ड कैनिंग। तो इसे भी आप याद रखिएगा, लॉर्ड कैनिंग जो था यह भारत का प्रथम वायसराय और अंतिम गवर्नर जनरल भी था, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः स्थापित किया गया था। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जो लॉर्ड कैनिंग था इसने 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़ा, पढ़ा था तथा इसी घोषणा पत्र में ही यह बताया गया कि अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने की जो प्रथा थी उसको पुनः स्थापित किया जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अठारह सौ अट्ठावन के भारत के अधिनियम, भारत सरकार के अधिनियम के द्वारा, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। सॉरी सॉरी अठारह सौ अट्ठावन का भारत सरकार नहीं, साम्राज्ञी की घोषणा, यहाँ पे साम्राज्ञी की घोषणा हो गया, नहीं ये तो महारानी, महारानी विक्टोरिया का जो घोषणा पत्र था उसको पढ़ा गया था ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अठारह सौ अट्ठावन का साम्राज्ञी की घोषणा, यानी महारानी विक्टोरिया का जो घोषणा पत्र था जो अठारह सौ अट्ठावन में पढ़ा गया था, उसी घोषणा पत्र में यह कहा गया था कि अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने की जो प्रथा है वह पुनः प्रारंभ कर दी जाएगी। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया था? तो दास प्रथा को भारत में समाप्त करने का जो श्रेय है यह दिया जाता है सर जॉन शोर को, यानी इसका right answer sorry sir Lord Ellenborough को, यानी ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही है। लॉर्ड एलनबरो ने जो है भारत में दास प्रथा का अंत किया था, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित युग्मों में से सही युग्म, युग्म का आपको चयन करना है। तो पहला युग्म क्या है? अस्थायी बंदोबस्त कॉर्नवालिस, बिल्कुल सही है। अगला क्या है? चतुराईपूर्ण निष्क्रियता लॉर्ड वेलेजली, जो कि कथन बिल्कुल गलत है। यह जो चतुराईपूर्ण निष्क्रियता है यह किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है किससे? तो कॉर्नवालिस से। तो इसे भी आप सॉरी, यह जो चतुराईपूर्ण निष्क्रियता है यह संबंधित है जॉन लॉरेंस से, न कि लॉर्ड वेलेजली से। किससे? तो जॉन लॉरेंस से संबंधित है चतुराईपूर्ण निष्क्रियता। तो इसे आप याद रखिएगा, ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल गलत हो जाएगा। सहायक संधि लॉर्ड डलहौजी ये भी गलत है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड वेलेजली हो जाएगा। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना है उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड डफरिन था। कौन था? तो लॉर्ड डफरिन था उस समय गवर्नर जनरल, जब सॉरी वायसराय था, लॉर्ड डफरिन वायसराय था उस समय जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा, अस्थायी बंदोबस्त किसके शासनकाल में हुआ था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के। चतुराईपूर्ण निष्क्रियता किसके शासनकाल में लाई गई थी? जॉन लॉरेंस के। सहायक संधि किसके शासनकाल में हुई थी? तो लॉर्ड वेलेजली के। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? तो लॉर्ड डफरिन के। तो इसे आप याद रखिएगा। अगला हमारा है, पेशवाई को कब समाप्त किया गया था? ये भी सुपर इंपॉर्टेंट है।
तो पेशवाई को जो है कब समाप्त किया गया था? तो 1818 ईस्वी में जो है पेशवाई को पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया था। तो इसे आप याद रखिएगा 1818 में। अगला हमारा है, भारत में अंग्रेजों, भारत में अंग्रेजों के समय प्रथम जनगणना कब हुई, मतलब किसके शासनकाल में हुई थी? जो प्रथम जनगणना थी यह की गई थी किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड किसके, तो जो प्रथम जनगणना थी यह की गई थी कब? तो प्रथम जनगणना हुई थी किसके शासनकाल में? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा लॉर्ड मेयो के शासनकाल में, यानी इसका ऑप्शन जो हमारा है सी बिल्कुल सही हो जाएगा। जो प्रथम जनगणना थी भारत में यह किसके शासनकाल में हुई थी? तो लॉर्ड मेयो के शासनकाल में जो है प्रथम जनगणना की गई थी। तो इसे आप याद रखिएगा अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में जो है भारत में प्रथम जनगणना का प्रारंभ किया गया था लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। इसके साथ अगर नियमित जनगणना की बात हो तो अठारह सौ बहत्तर में जनगणना की जो शुरुआत है तो लॉर्ड मेयो ने की थी, परंतु अगर नियमित जनगणना की बात हो तो जो नियमित जनगणना है वह अठारह सौ इक्यासी ईस्वी से की जा रही है तथा अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में कौन शासनकाल मतलब शासन कर रहा था तो उस समय लॉर्ड रिपन था। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगर अस्थायी जनगणना की बात हो, अस्थायी जनगणना की शुरुआत की तो जो अस्थायी जनगणना थी उसकी शुरुआत हुई थी अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के समय। तो दोनों आपको याद रखना है। अगला हमारा है, किस वायसराय की हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में की गई थी? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किस वायसराय की हत्या की गई थी? लॉर्ड मेयो की, यानी ऑप्शन इसका सी बिल्कुल सही है। अगला हमारा है, कौन भारत का वायसराय मतलब सबसे लंबा वायसराय भारत का कौन रहा था सबसे लंबे समय तक? तो सबसे लंबे समय तक दिए गए ऑप्शंस के अनुसार जो भारत का वायसराय था वह था लॉर्ड कर्जन। यहाँ पे ऑप्शंस की बात हो रही है तो इसे आप याद रखिएगा। दिए गए ऑप्शन के अनुसार भारत में सबसे लंबा वायसराय था लॉर्ड कर्जन। किस प्रकार आइए देख लेते हैं। लॉर्ड कर्जन का कार्यकाल था अठारह सौ निन्यानवे से अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ पाँच ईस्वी तक, तो इसका कितना हो गया, सात साल हो गया। उसके बाद लॉर्ड डफरिन का कार्यकाल कितना था, तो लॉर्ड डफरिन का था अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी के मध्य, तो इसका शासनकाल कितना हो गया, तो इसका हो गया पाँच वर्ष का हो गया। उसके बाद लॉर्ड हार्डिंग की अगर हम बात करें तो लॉर्ड हार्डिंग था उन्नीस सौ दस से उन्नीस सौ दस से था उन्नीस सौ सोलह तक, किस प्रकार इसका हो गया छः वर्ष। उसके बाद लॉर्ड मेयो का कितना था, तो लॉर्ड मेयो था अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर, कितना, तो अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर था लॉर्ड मेयो का, तो इस प्रकार इसका तीन वर्ष। तो इस प्रकार दिए गए ऑप्शंस के अनुसार लॉर्ड कर्जन जो था इसका कार्यकाल सबसे लंबा था, यानी सात वर्ष। तो इसे भी आप याद रखिएगा। क्या एक चीज़ आप बता सकते हैं कि पूरे भारत में जितने भी वायसराय हुए थे उन वायसराय में सबसे लंबा कार्यकाल किसका था? अगर आपको इसका जवाब पता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है?
तो निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है? तो लॉर्ड रिपन को, यानी ऑप्शन जो इसका है हमारा डी बिल्कुल सही हो जाएगा। लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की जो स्थापना है यह किसके शासनकाल में हुई थी? तो लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में, यानी ऑप्शन जो इसका है हमारा सी बिल्कुल सही हो जाएगा। लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में जो है पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, भारत में कर्जन को, भारत में कर्जन के कुप्रशासन, मतलब भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? तो भारत में जो कर्जन के प्रशासन की तुलना है औरंगजेब से की गई थी जी के गोखले, यानी गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। गोपाल कृष्ण गोखले ने जो है कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से की थी। अगला हमारा है, फूट डालो और राज करो की नीति किसने अपनाई थी? तो फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई गई थी लॉर्ड कर्जन के द्वारा। किसके द्वारा? तो जो लॉर्ड कर्जन था इसी के द्वारा जो है फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई गई थी, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा लॉर्ड कर्जन के समय ही 1905 में बंगाल का विभाजन भी किया गया था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय था? यह भी सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय कौन था? तो भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय माना जाता है लॉर्ड रीडिंग, यानी ऑप्शन इसका डी बिल्कुल सही है। भारत में लॉर्ड रीडिंग को जो है एकमात्र यहूदी वायसराय कहा जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो आइए देख लेते हैं। Warren Hasting, Pitt's India Act, तो वॉरेन हेस्टिंग के समय पिट्स इंडिया एक्ट आया था, आपको बताना है। तो इसमें से सही सुमेलित नहीं आपको बताना है। तो जब पिट्स इंडिया एक्ट आया था सत्रह सौ चौरासी में, तो उस समय कौन था भारत का गवर्नर जनरल? तो सत्रह सौ चौरासी में जब पिट्स इंडिया एक्ट आया था तो उस समय भारत का गवर्नर था कौन? गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग। तो आप इसे याद, सॉरी भारत का नहीं है बंगाल का था उस समय। तो उस समय पिट्स इंडिया एक्ट के समय वॉरेन हेस्टिंग था। उसके बाद डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पे डलहौजी ही लाया था, तो आपको पता होगा जो व्यपगत का सिद्धांत था, जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स था, यह भी लाया गया था किसके शासनकाल में? तो डलहौजी के शासनकाल में। और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट यह कर्जन के शासनकाल में नहीं, लीटन के शासनकाल में लाया गया था। किसके? तो जो लॉर्ड लीटन था, आप याद रखिएगा लॉर्ड लीटन जो था इसके शासनकाल में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया गया था 1878 ईस्वी में। तो इसे आप याद रखिएगा, लॉर्ड लीटन के शासनकाल में 1878 ईस्वी में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया गया था तथा इल्बर्ट बिल जो है रिपन से संबंधित है, तो आप इसे याद रखिएगा। अगला हमारा है, तो यह था हमारा चालीसवां प्रश्न, जो कि आज का लास्ट प्रश्न था गवर्नर, गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय के सेशन का। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.